तो आप लोगों में से कई लोग ये पूछते हैं कि सर मेरी जॉब कब लगेगी, मेरी डिग्री कंप्लीट किए हुए इतने साल हो गए, मैंने डिप्लोमा कंप्लीट किए हुए इतने साल हो गए, अभी तक मेरी जॉब नहीं लगी। तो आपकी जॉब कब लगेगी, इसका जवाब सिर्फ आप ही के पास है, आप ही के हाथ में भी है। जिस दिन आप स्किल्ड हो जाओगे उस वक्त आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपको अब जॉब मिल जानी चाहिए। आप उसके बाद उसके बाद उस कॉन्फिडेंस के साथ जॉब सर्च करोगे और दो तीन अटेम्प्ट में ही आप कहीं ना कहीं किसी भी प्लांट के अंदर एक अच्छी पोजीशन पे सेट हो जाओगे। दूसरी और बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप जब इंटरव्यू फेस करने जाते हो तो सबसे पहले ये जो है ना, जितने भी किताबी चीज़ें हैं उनको थोड़ा साइड में रखो, उनसे कहीं ज़्यादा फोकस रखो कि वो प्लांट जिसमें आप जा रहे हो काम करने के लिए, वहाँ के लिए मैं क्या लेकर जा रहा हूँ, वहाँ के लोग मुझसे क्या डिमांड कर सकते हैं, क्या एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। और देखो मैक्सिमम इंडस्ट्री में E and I, E and I याद रखना, ई एंड आई दोनों आजकल मर्ज हो रहे हैं ना, मैक्सिमम इंडस्ट्री में ई और आई दोनों एक साथ हो रहे हैं अभी। तो यदि आपने ई के साथ आई का भी काम सीखा या फिर आपके पास आई है और ई के बारे में भी आपको पता है, तो समझो कि सोने पे सुहागा, फिर तो आपको इंटरव्यू क्रैक करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी यदि आपने ई एंड आई दोनों में अपनी पकड़ बना के रखी है और इंडस्ट्री का आपको अच्छा खासा नॉलेज है। भले आपने इंडस्ट्री में काम नहीं किया हो, उसके बाद भी आपको इंडस्ट्री के अंदर किस तरह के काम होते हैं उसका पूरा सेक्शन, एक सेक्शन पकड़ के चलो तो आप आसानी से अपने इंटरव्यू को क्लियर कर लोगे। सिर्फ दो ही मेन चीज़ें हैं, देखो, इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस और इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन में काम करने वाला नॉलेज। यानी आपको यदि ड्राइंग्स का ज्ञान है, ड्राइंग्स आप पकड़ लेते हो, ड्राइंग्स रीड कर लेते हो, उसको समझ लेते हो, तो फिर आपको अपनी जॉब से कोई नहीं रोक सकता। आपको कहीं ना कहीं किसी इंडस्ट्री में अच्छी पोस्ट मिल ही जाएगी। दोनों ही चीज़ें इस चैनल में अवेलेबल हैं। आप 20 डेज़ का पावर प्लांट विजिट करो, इससे आपको एक इंडस्ट्री का आइडिया हो जाएगा। और उसके बाद ड्राइंग को सीखो, ड्राइंग को सीखने का भी इसमें एक लेवल है, उसको आप सीखो। दोनों ही चीज़ें अवेलेबल है इसमें, आप सीखो उसको। और उसके बाद आप इतने परफेक्ट हो ही जाओगे कि आप कहीं भी किसी इंडस्ट्री में जाकर एक इंटरव्यू तो फेस कर लोगे अच्छी तरह से, और मैक्सिमम चांसेस है कि हो सकता है आपकी जॉब भी लग जाए उस इंटरव्यूज़ के बेस पे और अपने नॉलेज के बेस पे। तो कोर्स को ज्वाइन करो, इसके बाद आपको और भी हेल्प मिलेगी, क्योंकि अब एलटी के बाद एचटी के भी वीडियोज़ इसमें अपलोड होने वाले हैं। काफ़ी सारा काम हो चुका है, अब वो अपलोड होगा, तो उससे पहले आपको एलटी जो है वो कंप्लीट क्लियर हो जाना चाहिए, तभी आप एचटी को समझ पाओगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट एक्साइटिंग लेसन में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।